दोस्तों कि आप जानते हैं दुनिया भर के एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि हम मनुश्य जितना हमारे सूलर सिस्टम के बारे में जानते हैं उससे कहीं ज्यादा रहस्य हमारी प्रिथवी पर मौजूद है फिर चाहे वो दो समुद्रों के पास मिलने वाले मरमेड्स हो या फि भी कहीं न कहीं छुपे हैं अब वो जीव कौन से हैं इसे जानने के लिए बिल्कुल वीडियो के अंत तक बने रहना होगा क्योंकि हमारे इस वीडियो में आज हम कुछ ऐसे रहस्यों से परदा उठाने वाले हैं जैने सुनने के बाद आपके दिमाग में 440 वोल्ट के के लगेंगे दोस्तों आज की समय में दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच जिसका नाम लोलोंग है इसके लंबाई लगभग 20 फिट है ऐसे में अगर हम आप सो ये कहें कि साल 1964 को वेग्यानिकों के हाथ एक ऐसे मगरमच का फौसिल लगा जिसके लंबाई 40 फिट थी तो आप क्या कहेंगे अब ये चीज सुनने में भले अजीब लग रही है लेकिन ये बात बिल्कुल सच है और ये फौसिल आज से करीब 10 करोड साल पुराना है एक्सपर्ट का कहना है कि ये मगरमच उस समय डैनसोर का शिकार किया करते थे जिहां आपने बिल्कुल सही सुना डैनसो पर कोई भी नॉर्मल जीव एक निश्चित समय काल के बाद ग्रोव करना बंद कर देता है उधारन के तौर पर हम इनसानों को इली लीजी हम मैकसिमम 18 साल तक बढ़ते हैं उसके बाद हमारी ग्रोथ रुख जाती है और ठीक ऐसा ही जानवरों के साथ भी होता है लेकिन किस हद तक बढ़ सकता था इसके बारे में किसी को भी कोई अंदाजा नहीं है पर सबसे ज़ाधा डरावनी बात यह है कि समय के साथ ही जीव किस तरह हमारी पृथ्वी से विलुफ्त हो गया इसकी किसी को जानकारी नहीं है सैको ग्रामेटिक नाम के एक आर्कयोलोगिस्ट के मताबिक साल 1950 में यूएस आर्मी की एक टीम ने ग्रीस में एक 18 फिट लंबे कंकाल की खोज की और फिर उसी साल अलास्का में एक और बड़े इनसान का कंकाल मिला जिसका अकेले सिरही तीन फुट का था दोस्तों इसके बाद साल 1993 में मंगोलिया में माइनिंग का काम करते हुए वहां के वरकर्स को एक और कंकाल मिला जिसके लंबाई 20 फिट से ज़्यादा लंबी थी अब इन कंकालों की रिसर्च हुई तो पता चला ये सबी कंकाल एक लाख 25 हजार साल से भी ज़्यादा पुराने हैं जिसमें एक चीज तो पता चलती है कि या तो लाखों साल पहले नॉर्मल इंसान इतने लंबे हुआ करते थे या उस समें महामानों का राज चलता था अब दोस्तों जाहिर सी बात है कि कोई जीव आकार में हमसे लंबा हूँ तो डर लगना सवभाविक है लेकिन अगर उसी जीव के पास एक से ज़्यादा सिर हो तो आप जरा सूच कर देखिए आपका डर किस लिवल पर पहुँच सकता है दोस्तों ऐसा ही एक जीव है जिसका नाम है मल्टी हेड़ेड शार्क अब आप खुद ही सोचिए एक सिर वाली शार्क के बारे में सोच कर तो इनसान के आलत खराब हो जाती है ऐसे में उसे पता चल जाए कि किसी शार्क के एक से ज़्यादा सिर मौजूद है तो उसका क्या होगा लेकिन इस तरह की शार्क हमारी प्रिथ्वी पर इतनी ज़्यादा रेयर है कि इनका हम इनसानों द्वारा देख पाना बड़ा मुश्किल है हलाकि कुछी दिन पहले फ्लोरिडा के एक मच्छवारे को टू हेड़ड शार्क का एक बच्चा हाथ लगा और सिर्फ इतना ही नहीं 2008 में भी इंडियन ओशियन में एक टू हेड़ड लबेबी शार्क को देखा गया बात यही पर खत्म नहीं होती दोस्तों क्योंकि अगर हम वेग्यानिकों की माने तो उनके मुताबिक समुद्र की गहराई में इस तरह के दो या फिर दो से अधिक सिर्व वाले इशार्क का होना मुम्किन है और ये बात भी वेग्यानिकों दोरा कही जा रही है कि आने वाले समय में हमें इस तरह के जीव देखने को मिल सकते हैं अब दोस्तों अगर हम साल 1977 में हुई डरावनी घटना के बारे में आपको बताएं तो उसे सुनकर आपका दिल दहल जाएगा क्योंकि समुद्रों पर रिसर्च करने वाली और्गनाईजिशन ने समुद्र की गहराई से आती हुई एक फ्रीक्वेंसी को रिकॉर्ड किया जो कुछ और नहीं बलकि किसी समुद्री जीव की आवाज थी और दोस्तों सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली बात तो ये है कि ये आवाज 6,000 किलोमेटर की दूरी को ट्रैवल करके अंडर वाटर माइक्रोफोन्स तक पहुंची और पहुंचने के बाद जो आवाज हुई वो कुछ इस तरीके की थी क्यों दोस्तों सोच में पढ़ गए आखर इस तरह की आवाज किस चीज़ की हो सकती है तो आपकी जानकरी के लिए बता दूँ कि ब्लू वेल जो दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है उसकी फ्रीक्वेंसी अधिकतर 1,500 किलोमेटर तक ही सुनाई पढ़ती है लेकिन इसकी फ्रीक्वेंसी 6,000 किलोमेटर की दूरी तै करके आई थी अब अगर वोईस की फ्रीक्वेंसी को कैलकुलीट किया जाए तो इस कैलकुलीशन से साफ पता चलता है कि जिस जीव की आवाज होगी वो ब्लू वेल से लगभग 4 गुना ज़्यादा बड़ा होगा अब अगर हम आपको ब्लू वेल के बारे में बताएं तो दोस्तो यह लंबाई एक साथ सेंख़डों लोगों को तबाह करने के लिए काफी है ऐसमें इतने लंबे जीव के बारे में अगर इतिछास के पनों को उठाकर देखा जाए तो वो या तो करकेन या लिवायतन जैसे जीव होंगे नहीं तो हम सभी के दिलों की धड़कने बढ़ा देने वाले मेगलाडोन जैसे कोई राक्षिश होगा दोस्तों ये सभी मॉंस्टर आज से करोडों साल पहले प्रिथवी पर रहा करते थे जिनके जिन्दा रहने के सुराग हमें समुद्रों से आज मी मिलते हैं फिर चाहे वे इनके दात के रूप में हो या इनके शरीर के बाकी अंगों के रूप में हमें इस तरह के खतरनाक समुद्री जीओं के सुराग कहीं न कहीं मिला करते हैं जो दिमाग में एक डर बनाए रखते हैं कि अगर कहीं ये जिन्दा हुए तो इन्होंने इन्सानी सबेता की तरफ अमना रुक कर लिया तो इनको रोक पना संबह हो जाएगा वैसे जब हम कराकेन और मेगलडोन जिससे विशाल का एं मौनस्टर की बात कर रहे हैं तो इन सबी को टकर देने वाले सबसे खतरनाक जीव के बारे में आपको बताना कैसे बूल सकते हैं दोस्तों जिस जीव की हम बात कर रहे हैं वो आज से 6 करोड साल पहले ही विलुपत हो गया था इस जीव का आकार 43 फिट का था और वजन एक टन के बराबर जी हाँ आपने बिल्कुल सही समझा हम बात कर रहे हैं दुनिया में अब तक पाय जाने वाले सबसे खतरनाक और विशाल का इस सांप टाइटेनो बोवा के बारे में क्योंकि अगर आप दो जिराफ की हाइट की तुलना इस विशाल का इस सांप के सामने करेंगे तब भी वो टाइटेनो बोवा से छोटा पड़ जाएगा जिस तरह आज के समय में अनाकॉंडा और पायथन जैसे सांपों ने हम इनसानी सबेता की नाक में दम कर रखा है वो हर साल हजारों लोगों को मौत के घाट उतार देते हैं वहीं आज से करोडों साल पहले ये टाइटनो बोवा हमारी प्रित्वी पर रहकर डैनसोर की खराब करने में लगे रहते थे क्योंकि इनका साइज इतना जादा बड़ा होता था कि ये डैनसोर को बड़ी असानी से खा लेते थे और मगर मच जैसे जियों का शिकार करना इनके लिए ठीक वैसा ही था जैसे हम इंसान चीन्टियों मसल कर मार देते हैं ऐसे में अब आप सोचिए अगर ये सांप प्रित्वी पर वापस आ गया तो कितना बड़ा बोचाल आ जाएगा वैसे जिस हिसाब से लंबे-लंबे सांप पाए जा रहे हैं उसे देखते हुए कहना गलत नहीं होगा कि वो दिन दूर नहीं जब टाइटेनों बुआ जितने बड़े सांप हमें देखने को मिलें और दोस्तों हम ऐसे अवा में नहीं कह रहें बलकि इसके पीछे की एक वज़ा है और वो वज़ा ये है कि ये सांप जब प्रित्वी पर रहता था तो धर्ती का तापमान काफी अधिक हुआ करता था और जिस हिसाथ से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है उसे देखते हुए कहना बिलकुल भी गलत नहीं है कि प्रित्वी का आवरेज तापमान अब धिरे धिरे बढ़ने लगा है और यही कारण है कि सांप जैसे जानवर अपने साइज में बिस्तार करने में लगे है अब फैंसला आप पर है कि आप क्या चालते हैं इस तरह के विशाल का जानवरों का प्रकोब जेलना या फिर साफ सुरक्षित हवा में सांस लेना क्योंकि हम तो सेकेंड आप्शन को ही चुनेंगे और अपनी तरफ से मेनद भी करेंगे बाकी आपका क्या कहना है कॉमेंट में बताईए और इससे तरह के इंटरस्टिंग विडियो उसको लगातार देखते रहने के लिए अपने हूस्टों दोस्ट सैम के इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल है